Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे OXIPOD PAEDIATRIC DROPS के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिकेशन के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। साथ ही जानेंगे उसके वर्किंग के बारे में कि किस तरह से ये अपना काम करता है, उसकी मैकेनिज्म क्या रहती है, उसका डेली डोज क्या होता है और किस तरह से डोज कैलकुलेशन होती है वो भी हम सीखेंगे। और लास्ट में जानेंगे ये मेडिकेशंस के SIDE EFFECT, contraindications and warnings के बारे में। तो डिटेल स्टडी करते हैं ऑक्सीपोड ओरल ड्रॉप्स की ये लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and disease and medicine related course PharmaRocks की ऐप पर, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में। तो अब जो हमारे कोर्सेज के पीडीएफ एंड पीपीटीज आप एक्सेस कर पाओगे PharmaRocks की ऐप ऊपर, और वो भी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर, कि जिसके अंदर आप सीख पाते हैं मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, डोज, SIDE EFFECT और उनके वार्निंग्स के बारे में। तो study material, test series and video lectures के लिए डाउनलोड करें PharmaRocks. Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब जो हम समझते हैं ऑक्सीपोड के जो पीडियाट्रिक ड्रॉप्स है उनके बारे में आप समझते हैं। तो ये जो मेडिकेशन है वो एक एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और उसका जो सॉल्ट कंपोजिशन हम देखें तो वो है सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल, की जो एक सेफालोस्पोरिन क्लास का एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और ये सस्पेंशन के फॉर्म में अवेलेबल होता है कि जो बच्चों को स्पेशली ड्रॉपर के थ्रू ड्रॉप्स के फॉर्म में जो है वो दिए जाते हैं। और ये मेडिकेशन सिर्फ और सिर्फ पीडियाट्रिक पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं कि जो आप ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स समझो कि आपको प्रिस्क्राइब किए जाते हैं तो वो सिर्फ बच्चों के लिए ही यूज़ किए जाते हैं ये ड्रॉप्स। और ये, अ, पाउडर फॉर्म में मेडिकेशंस अवेलेबल होती है और इसको सस्पेंशन बनाने के लिए साथ में जो है वो स्टराइल वाटर दिया जाता है कि स्टराइल वाटर को जो है वो जो बॉटल होती है उसके अंदर, अ, मिक्स कर दिया जाता है कि जिससे उसका जो सस्पेंशन फॉर्म है वो तैयार हो जाता है। तो उसके मैन्युफैक्चरर्स के बारे में समझे तो ऑक्सीपोड ड्रॉप्स के जो मैन्युफैक्चर है वो है इंडोको रेमेडीज़ लिमिटेड की, जो एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी हम कह सकते हैं, और साथों साथ ये मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी की जिसके, अ, अलग-अलग 50 से भी ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर ये कंपनी जो है वो अवेलेबल है और इसका जो हेड क्वार्टर्स जो है वो है मुंबई के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडोको रेमेडीज़ लिमिटेड का ये लोगो और ये जो हमारी प्रोडक्ट, अ, ऑक्सीपोड ड्रॉप्स की यहाँ पे भी उसका इंडोको का आप लोगो जो है वो देख सकते हैं। अब समझते हैं कि ये मेडिकेशंस के अंदर रहा जो सॉल्ट कंपोजिशन है वो समझते हैं। तो सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि वो एक एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और सेफालोस्पोरिन क्लास का एंटीबायोटिक एंटीबैक्टीरियल मेडिकेशन है। तो ये बैक्टीरिया के कारण होने वाले जो अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं उनमें यूज़ किए जाते हैं। और ये ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स जो है अवेलेबल है वो पीडियाट्रिक यूज़ के लिए, और वो स्पेशली ज़ीरो से लेकर जो इलेवन मंथ के जो बेबीज़ होते हैं उनके लिए जो है वो खासकर यूज़ किए जाते हैं। तो एज रेंज खासकर इसकी हो जाती है ज़ीरो से इलेवन मंथ के एज ग्रुप में ये ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स यूज़ किए जाते हैं। तो सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल जो है वो थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन मेडिकेशन है, और ये क्या करती है, बैक्टीरिया के सामने पहले फाइट बैक करेगी और फिर उनको किल करती है कि जिससे ये मेडिकेशंस लेने से बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है वो कम हो जाता है। और ये जो मेडिकेशंस जो है वो एडल्ट के लिए टैबलेट के फॉर्म में भी अवेलेबल है और बच्चों के लिए उसके सस्पेंशन अवेलेबल है। और जब बच्चे की एज ज़ीरो से इलेवन मंथ की रेंज में होते तो उसके ये ड्रॉप्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं कि जो बच्चों को ड्रॉपर से जो है वो दिए जाते हैं। तो अब समझते हैं ये मेडिकेशन की मैकेनिज्म के बारे में कि किस तरह से सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल काम करता है। तो ये मेडिकेशन क्या करता है कि किसी भी बैक्टीरिया को सर्वाइव करने के लिए या फिर उसके ग्रोथ के लिए ज़रूरी होता है ये सेल वॉल का सिंथेसिस करना। तो ये मेडिकेशंस क्या करती है, सेल वॉल सिंथेसिस के लिए जो ज़रूरी ये पेप्टिडोग्लाइकॉन का जो सिंथेसिस होता है ये सिंथेसिस को इनहिबिट कर देते हैं। कि यहाँ पे लिखा है कि it work by inhibit the peptidoglycan synthesis. अब ये पेप्टिडोग्लाइकन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी बैक्टीरिया को अपनी सेल वॉल के सिंथेसिस करने के लिए, कि चाहे वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है या फिर ग्राम नेगेटिव, किसी भी टाइप के बैक्टीरिया को अपनी सेल वॉल का सिंथेसिस करना हो तो ये पेप्टिडोग्लाइकन का मौजूद होना जरूरी है, बिकॉज पेप्टिडोग्लाइकन से ही किसी भी बैक्टीरिया की अपनी सेल वॉल बनती है। अब समझो कि ये पेप्टिडोग्लाइकन का सिंथेसिस समझो कि बंद हो जाता है तो बैक्टीरिया के सेल वॉल सिंथेसिस नहीं होगी, और सेल वॉल सिंथेसिस नहीं होगी तो आगे जाके वो बैक्टीरिया जो है वो किल हो जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है और धीरे धीरे बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है वो आपकी बॉडी में से कम हो जाता है। तो ये जो मेडिकेशन है सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल, तो ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में भी इफेक्टिव है, साथों साथ ग्राम नेगेटिव, मतलब कि उसका स्पेक्ट्रम हम देखें तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक जो है वो कहा जाता है कि बहुत सारे नंबर ऑफ बैक्टीरियाज को किल करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। और ये क्या करेगा, आपकी बॉडी के अंदर जो इन्फेक्शन फैलाते हैं बैक्टीरिया उनको कम कर देते कि जिससे वो डिसीज एंड डिसऑर्डर का प्रॉपर इलाज हो जाता है। तो अब समझते हैं कि कौन से अलग अलग कंडीशन में ये ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे पहले कंडीशन जैसे कि बैक्टीरिया से होने वाले अलग अलग इन्फेक्शन, जैसे कि गोनोरिया हुआ है कि स्मॉल बेबीज़ के अंदर समझो कि गोनोरिया की कोई कंडीशन है तो उसके इलाज में भी यूज़ किए जाते हैं। फिर कोई ईयर के अंदर इन्फेक्शन उनको देखने को मिल रहा है, तो ईयर इन्फेक्शंस को भी ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन दिए जाते हैं। फिर थ्रॉट में कोई इन्फेक्शन देखने को मिल रहा है छोटे बच्चों के अंदर, और वो भी ज़ीरो से लेकर इलेवन मंथ की रेंज में समझो कि जिसको ये प्रॉब्लम हो रहा है, तो उस वक्त ये ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स जो है वो खासकर यूज़ किए जाते हैं। फिर टॉन्सिल्स के अंदर इन्फेक्शंस हुए कि टॉन्सिल में सूजन देखने को मिल रही है, वहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है। फिर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन है, जैसे कि चेस्ट में जो है वो इन्फेक्शन है, कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो एक्सरे के अंदर काफ़ी समझो कि कफ देखने को मिल रहा है, कफिंग की इंटेंसिटी ज़्यादा बढ़ी हो, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर इन्फेक्शन है, या फिर बच्चों के अंदर ब्रोंकाइटिस की जैसे कंडीशन है, न्यूमोनिया जैसी कंडीशन है, तो वो सभी कंडीशन को ये मेडिकेशन ट्रीट करते हैं कि जिसको स्पेशली हम कहते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन की जो बैक्टीरिया से होते हैं। ब्रोंकाइटिस में भी यूज़फुल है, साइनसिस के अंदर भी ये यूज़फुल है, और समझो कि बेबीज़ के अंदर यूटीआई होता है तो भी ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होती है उनके इलाज में। तो अब समझते हैं ये मेडिकेशन का डोज क्या है। तो जो ओटाइटिस मीडिया की जो हम कंडीशन कहते हैं कि समझो कि ईयर इन्फेक्शन की जो बात होती है, तो उस वक्त ये मेडिकेशन का डोज रहता है फाइव मिलीग्राम पर केजी पर डे, और मैक्सिमम 200 मिलीग्राम, बट वो एडल्ट के लिए रहता है, बट बच्चों के लिए जो हम कैलकुलेट करें तो ज़्यादा से ज़्यादा फाइव मिलीग्राम पर केजी के अकॉर्डिंग टू ही उसको यूज़ किया जाता है। कि समझो कि बच्चे का वेट जो है वो समझो कि तीन किलोग्राम है, तो उसके लिए जो वेट हो जाएगा, डोज हो जाएगा उसका 15 मिलीग्राम हो जाएगा पर डे। अगर बच्चे का वेट जो है वो चार किलोग्राम का है तो इसका जो डोज हो जाएगा around twenty M G per day. Because simply आपको कैलकुलेट करना है कि वन किलोग्राम वेट है तो डोज है फाइव मिलीग्राम, तो समझो कि वेट है चार किलोग्राम, तो उसके लिए कितना डोज हो गया, तो वो हो गया four into twenty is equal to twenty M G पूरे दिन में। उसी तरह से फेरिंगाइटिस है, टॉन्सिलाइटिस है कि टॉन्सिल्स के इन्फेक्शन है, फेरिंग्स के अंदर इन्फेक्शन है, साइनसाइटिस है, तो उसके लिए भी खासकर जो डोज है वो तो सेम ही है फाइव मिलीग्राम पर केजी। बट ओटाइटिस मीडिया के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिन तक वो यूज़ किए जाते हैं। टॉन्सिलाइटिस वगैरह के लिए पाँच से दस दिन, और साइनसाइटिस की कंडीशन है तो दस दिन तक वो ड्रॉप्स को यूज़ किए जाते हैं। और दूसरे जितने भी अलग अलग इन्फेक्शंस होते हैं उसमें भी ये कॉमन तो रहता है फाइव मिलीग्राम पर केजी। तब उस पर से अब आप इसके डोज कैसे कैलकुलेट करते हैं वो हम जानते हैं। तो तो यहाँ पे ऑक्सीपोड के हम लेबल के ऊपर देखें तो लेबल में लिखा है कि ईच एम एल रिकॉन्स्टिट्यूटेड सस्पेंशन की जब आप उसका सस्पेंशन तैयार कर देते हैं तो उसके अंदर सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल कितना रहता है, तो वो रहता है 25 मिलीग्राम एक एम एल के अंदर की यहाँ पे लिखा है ईच एम एल, मतलब कि इसका मतलब ये होगा कि एक एम एल जितना जब मेडिकेशन यूज़ करते हैं आप तो उसके अंदर 25 मिलीग्राम जितना आपको ये सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल जो है वो मेडिसिन मिलेगी। अब हम जानते हैं कि एक एम एल बराबर होता है 20 ड्रॉप्स, कि जब आप समझो कि एक एम एल जितना मेडिकेशंस लेते हैं तो वो मेडिकेशंस का हो जाता है इक्विवेलेंट टू 20 ड्रॉप्स, या फिर आप 20 ड्रॉप्स लेते हैं तो वो हो जाता है इक्विवेलेंट टू 1 एम एल। तो यहाँ पे आप समझ लो कि एक एम एल में 25 मिलीग्राम ड्रग है और एक एम एल बराबर होते हैं 20 ड्रॉप्स, मतलब कि 20 ड्रॉप्स इज इक्वल टू हो जाएगी 25 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशन। अब 20 ड्रॉप्स में 25 मिलीग्राम है तो एक ड्रॉप में कितना होगा, तो आप आसानी से कैलकुलेट कर पाते हैं मैथ्स की तरह कि 20 ड्रॉप्स है तो 25 मिलीग्राम ड्रग, एक ड्रॉप आप यूज़ करते तो उसके अंदर कितनी मेडिसिन जो है वो डिलीवर होगी, तो उसका सिंपली 25 बाई 20 करते हैं आप तो वो आंसर मिल जाता है 25 मिलीग्राम। तब वही है नेक्स्ट कि एक ड्रॉप बराबर हो जाएगा 1.25 मिलीग्राम। अब समझो कि ये हमारा जो है वो डोज है कि 5 एम जी पर के जी पर डे हमारा ये डोज है मेडिकेशन का, कि अब हमने ये फाइंड आउट कर लिया कि जब ये एक ड्रॉप मेडिकेशन किसी को दिया जाता है तो एक ड्रॉप के अंदर ये मेडिकेशन आती है 1.25 मिलीग्राम। अब समझो कि बच्चे का वेट है 4 किलोग्राम, तो उसके लिए जो डेली डोज हो जाएगा अराउंड 20 एम जी पर डे की dose will be 5 into four की। जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि 1 किलोग्राम है तो उसके लिए 5 एम जी डोज है, 4 किलोग्राम है तो उसके लिए कितना होगा, तो वो हो जाएगा 20 मिलीग्राम जितना दे पूरे दिन के अंदर। अब यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया कि एक ड्रॉप बराबर होता है 1.25 मिलीग्राम, तो उसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि 1.25 milligram medication is equal to हो जाता है 1 ड्रॉप। तो 20 एम जी के लिए कितने ड्रॉप्स हो जाएंगे, तो वो जब आप कैलकुलेट करोगे तो वो आंसर मिलता है आपको 16 ड्रॉप्स, कि जब आप 20 ड्रॉप्स जितना मेडिकेशंस यूज़ करते हैं और 20 मिलीग्राम जब आपको मेडिकेशंस डिलीवर करनी है तो उसके लिए हो जाएंगे 16 ड्रॉप्स। तो ये किस तरह से आया, तो आसानी से आप उसको कैलकुलेट कर सकते हैं कि 1.25 M G is equal to होता है एक ड्रॉप, तो 20 मिलीग्राम के कितने ड्रॉप होंगे, तो सिंपली 20 into one divided by one point twenty five आप करोगे तो आंसर मिलेगा आपको ये 16 ड्रॉप्स। तो 16 ड्रॉप्स जो है वो बच्चे को दिए जाएंगे पूरे दिन में कि 1.25 मिलीग्राम बराबर एक ड्रॉप, सो 20 मिलीग्राम जो देना है बच्चे को कि उसका वेट 4 किलोग्राम का है जैसे हमने देखा, और एक किलोग्राम वेट हो तो पाँच एम जी मेडिकेशन देना है तो चार किलोग्राम के लिए हो जाएगा ट्वेंटी एम जी जितना मेडिकेशन, वो भी पूरे दिन में। तो जब आप ये ड्रॉपर यूज़ करोगे तो वो ड्रॉपर से पूरे दिन में जो है वो सिक्सटीन जितने ड्रॉप्स जो है वो बच्चे को देने होते हैं। बट सिक्सटीन ड्रॉप्स एक ही साथ नहीं दिए जाते हैं, डिवाइडेड डोज में दिया जाते हैं, जैसे कि हर छः से एट घंटे पे या फिर एवरी ट्वेल्व आवर्स। तो अब समझो कि हम डोज फ्रीक्वेंसी छः घंटे की रख देते हैं, तो उस वक्त जो सिक्सटीन ड्रॉप्स है वो हम चार अलग अलग डिवाइडेड करके देंगे। तो ट्वेंटी फोर आवर्स में हमें टोटल सिक्सटीन ड्रॉप्स देने हैं। तो समझो कि हम छः आवर का टाइम इंटरवल रखते हैं तो चार ड्रॉप्स हम देंगे हर समय कि छः आवर का टाइम डिफरेंस और चार ड्रॉप्स, फिर से छः घंटे का टाइम डिफरेंस, दूसरे चार ड्रॉप, फिर थर्ड और ये फोर्थ। तो इस तरह से आप देखो ये हो गए आपके सिक्सटीन और ये हो गए ट्वेंटी फोर आवर्स। तो इस तरह से डिवाइडेड डोज में हम ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर इस तरह से सिक्सटीन ड्रॉप्स जो है वो मेडिकेशन जो है वो दे सकते हैं। अगर एवरी ट्वेल्व आवर आप रखते तो उस वक्त एट ड्रॉप्स जो है वो दिए जाएंगे कि हर बारह घंटे पे इंटरवल पे एट ड्रॉप्स। इस तरह से प्रॉपर जो है वो मेडिकेशंस डिलीवर होगा। तो ज़रूरी है कि जब भी आप पीडियाट्रिक्स के लिए ये ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स यूज़ करते हैं तो इस तरह से प्रॉपर फाइव मिलीग्राम पर केजी पर डे के अकॉर्डिंग टू आप जो है वो डोज कैलकुलेट करना चाहिए। तो इसी तरह से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि अगर समझो कि बच्चे का वेट समझो कि है एट किलोग्राम जितना वेट है तो उसके लिए कितना डोज देना चाहिए, तो वो आप ज़रूर से कैलकुलेट करें और कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं। आगे समझते हैं कि ऑक्सीपोड के साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं। तो उसके कारण एब्डोमिनल पेन हो सकता है, डायरिया की कंडीशन हो सकती है कि अगर आप बच्चों को ये ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स देते हैं और कई बार डोज ज़्यादा हो गया है या फिर हायर डोज में मेडिकेशन यूज़ कर लिए तो उसके बच्चों को दस्त हो सकते हैं, डायरिया हो सकता है, नौसिया जैसा फील करेगा और कई बार जो है वो वॉमिटिंग जैसी हो जाएगी या फिर कुछ बच्चों को उससे कॉन्स्टिपेशन भी हो जाता है, लॉस ऑफ एपेटाइट जैसी कंडीशन फील होती है, गैस बन सकती है बच्चों के अंदर, उनको सर दर्द जैसा फील हो सकता है, डिजीनेस फील होना, एनजाइटी जैसा फील होना, ड्रॉसीनेस मतलब कि नींद आ सकती है और रात के समय यूरिनेशन के फ्रीक्वेंसी जो है वो बच्चों के अंदर इंक्रीज हो सकती है कि अगर आप ये ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स उनको यूज़ करते हैं। कई बार रनी नोज जैसे SIDE EFFECT हो जाते हैं, सॉर थ्रोट हो जाते हैं ओवरडोज के अंदर के काफ़ी एक्सेसिव यूज़ किया जाता है तो ये सॉर थ्रोट कर सकता है, कॉफ करवा सकता है या फिर वजाइनल इचिंग और डिस्चार्ज जैसे साइड इफ़ेक्ट्स भी डेवलप होते हैं ये सेफपोडोक्सिम प्रोक्सेटिल मेडिकेशन से कि जो ये ऑक्सीपोड ड्रॉप्स के अंदर यूज़ की गई है। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस देखें कि अगर ये ड्रॉप्स देने के बाद कोई भी ऐसी हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस बच्चों के अंदर देखने को मिलती है, जैसे कि आँखों में सूजन होना, लिप्स या फिर जीभ के ऊपर स्वोलन जैसा हो जाना, हार्ट बीट्स इंक्रीज हो रहे हैं उसे कंडीशन, एब्डोमिनल पेन जैसी कंडीशन, उनकी स्किन के ऊपर हाइव्स आपको देखने को मिले, विजिंग जैसा कंडीशन देखने को मिले, कन्फ्यूज़न, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, तो तुरंत ये मेडिकेशन को बंद कर देनी चाहिए, जिसको मेडिकल टर्म्स में कंडीशन कहा जाता है एनाफाइलेक्टिक या फिर एनाफाइलेक्टॉइड रिएक्शंस, कि जिससे तुरंत ये मेडिकेशन जो है वो लेना बंद कर देनी चाहिए। फिर इसके हम वार्निंग्स देखें तो कब ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी, तो समझो कि आपको एलर्जी है, कि समझो कि ये मेडिकेशंस लेने के बाद बच्चों के अंदर एलर्जी देखने को मिलती है, या फिर आपको किसी भी सेफालोस्पोरिन एंटीबायोटिक की एलर्जी है तो भी ये मेडिकेशंस को नहीं देनी चाहिए। फिर ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, सो प्रॉपर जो पीडियाट्रिशियंस के कंसल्ट के बाद ही यूज़ करनी चाहिए, कि जो पीडियाट्रिक डॉक्टर्स जो होते हैं वो प्रॉपर बच्चे के वेट के अकॉर्डिंग टू ही उसको डोज जो है वो सजेस्ट करते हैं, तो वो खास चेक करना चाहिए आपको और उसी के बाद ये मेडिकेशंस को यूज़ करनी चाहिए। फिर आ, ये मेडिकेशंस को कब लेनी चाहिए, तो अगर ऑलरेडी बच्चे को स्टमक पेन जैसा हो रहा है, उसको डायरिया है या फिर वाटर या फिर ब्लडी डायरिया है, तो भी ये ड्रॉप्स उसको ना दे। फिर समझो कि जॉन्डिस जैसी कंडीशन है कि येलोविंग देखने को मिल रहा है आइज़ के अंदर, तो भी ये ड्रॉप्स को यूज़ नहीं करने चाहिए। फिर बच्चे की स्किन समझो कि येलो जैसे दिख रही है, डार्क कलर का यूरिन आ रहा है या फिर वीकनेस जैसा है, तो भी ये मेडिकेशन यूज़ नहीं की जाती। फिर ऐसे चाइल्ड की जिनको सीजर्स आते हैं, कन्वल्जन्स की कंडीशन है, तो उनके लिए भी ये ड्रॉप सूटेबल नहीं है। फिर एलर्जी है सेफपोडोक्सिम प्रोक्सेटिल की, तो भी यूज़फुल नहीं है। और अगर हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस हो जाते हैं ये मेडिकेशन को यूज़ करने पर। तो ये था हमारा स्पेशल लेक्चर ऑक्सीपोड के ड्रॉप्स के ऊपर। तो उसी तरह से अलग अलग जो लेक्चर्स हैं उनके एक्सेस कर पाएंगे आप मेडिसिन कोर्स के अंदर की, जहाँ पे आप सीखे मेडिसिन के basic use, dose, side effect, warning, contraindication की। जैसे यहाँ पे हमने ऑक्सीपोड का सीखा, ऐसे बहुत सारे मेडिसिन के बारे में आप सीख सकते हैं, जान सकते हैं मेडिसिन रिलेटेड कोर्स के ऊपर PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS Android ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर पे है, Apple iPhone app on app store. ये नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप जो है ये कोर्स की लिंक वगैरह पा सकते हैं। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.